नमस्कार, मैं हूं अश्विनी पाठक, आप देख रहे हैं NewsroomPost. कंगाल पाकिस्तान के हालात इन दिनों बहुत बुरे हैं। पाकिस्तान में राजनेताओं को गद्दी मिली तो बदले में उन्होंने पाकिस्तान की जनता की सेवा के बदले देश को कंगाल करने की ठान ली। ये हम नहीं बल्कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात बता रहे हैं। पाकिस्तान में तोशखाना गिफ्ट कंट्रोवर्सी में बड़े-बड़े राज खुले हैं। सिर्फ इमरान नहीं, जरदारी और नवाज ने भी पाकिस्तान को काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। सोने की एक सैंतालीस करोड़ों की घड़ियां और भी बहुत कुछ लग्जरी आइटम पर सियासी नेताओं की नीयत डोल गई है। पाकिस्तान में तोशखाना गिफ्ट कंट्रोवर्सी एक बार फिर चर्चा में आ गई है। अब दिख रहा है कि सिर्फ इमरान ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के बाकी नेताओं ने भी भ्रष्टाचार और सत्ता का दुरुपयोग किया है। पाकिस्तान के बाकी नेताओं ने भी तोशखाना में जमा गिफ्ट को बेहद थोड़ी कीमत के बदले ले लिया। कई गिफ्ट को तो बिना कोई धन दिए ही अपने पास रख लिया। लाहौर हाई कोर्ट ने जब तोशखाना गिफ्ट में रिकॉर्ड को सार्वजनिक करने का आदेश दिया था, जिसके बाद पाकिस्तान में शहबाज शरीफ ने इसे जारी किया। इसके बाद आवाम को उन चीज़ों के बारे में पता चला जो बरसों तक नेताओं, ब्यूरोक्रेट्स और अधिकारियों को विदेश में गिफ्ट के तौर पर मिले थे, जनता से छिपा कर रखे गए थे जिन्हें, और वो अब जनता के सामने आ चुके हैं। तोशखाना के गिफ्ट से जुड़ा चार सौ छियासठ पन्नों का रिकॉर्ड कैबिनेट डिवीजन की वेबसाइट पर अब अपलोड कर दिया गया है। कुछ दिनों पहले ही शहबाज सरकार ने हाईकोर्ट को कहा था कि गिफ्ट के रिकॉर्ड सार्वजनिक हो चुके हैं और अंतिम विचार विमर्श के बाद इंटरनेट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। सरकार ने पहले इसे क्लासिफाइड बताने का प्रयास किया था, जिस पर लाहौर हाईकोर्ट ने उन्नीस जनवरी को इससे जुड़ा एक हल्फनामा दाखिल करने को कहा था। लिस्ट के मुताबिक विदेशों से सोने की बंदूक, घड़ियां, कालीन और कई लग्जरी आइटम गिफ्ट के रूप में पाकिस्तान के नेताओं को मिले हैं। सार्वजनिक किए गए डिटेल्स के मुताबिक पूर्व पीएम इमरान खान को साढ़े आठ करोड़ पाकिस्तानी रुपए के एक सोने की घड़ी मिली, जिस पर हीरे लगे हुए थे। इसके अलावा छप्पन लाख की कफलिंग की एक जोड़ी, पंद्रह लाख का पेन और पिचासी लाख की अंगूठी मिली थी। इमरान ने इसके बदले सिर्फ दो करोड़ रुपए जमा कराकर इन सभी गिफ्ट को अपने पास रख लिया। कई गिफ्ट के लिए उन्होंने कोई पैसा भी जमा नहीं कराया। इसके अलावा पूर्व राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी ने करीब साढ़े पाँच करोड़ की बी एम डब्ल्यू सात सौ साठ एल आई कार और पाँच करोड़ की टोयोटा लेक्सस एल एक्स चार सौ सत्तर कार को खरीद लिया, लेकिन दस करोड़ से ज़्यादा की कीमत के सामान के बदले उन्होंने सिर्फ करीब डेढ़ करोड़ रुपए ही दिए। इसके अलावा उन्होंने ढाई करोड़ रुपए की एक और कार को सिर्फ चालीस लाख रुपए में तोशखाना से निकलवा लिया। यही नहीं, पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ भी तोशखाना से गिफ्ट निकलवाने में पीछे नहीं रहे। उन्होंने दो हज़ार तेरह में ग्यारह लाख रुपए की रोलेक्स की घड़ी, पच्चीस हजार रुपए के कफलिंक और पेन और पंद्रह हजार रुपए के कुवैत सेंट्रल बैंक के चार स्मारक सिक्के अपने पास जब रख लिए। इसके बदले उन्होंने चौबीस हजार रुपए ही जमा कराए। साल दो हज़ार सोलह में नवाज शरीफ की पत्नी कुलसुम नवाज ने करीब डेढ़ करोड़ रुपए का एक कंगन, साढ़े चार करोड़ रुपए के आसपास का नेकलेस, झुमके अपने पास रख लिए थे। इसके बदले उन्होंने सिर्फ दो करोड़ से कम रुपए जो है वहां पर जमा कराए। पूर्व वित्त मंत्री सरताज अजीज, पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ और इशाक डार का नाम भी लिस्ट में है। पाकिस्तान में तोशखाना का क्या है? दरअसल तोशखाने का मतलब ऐसे कमरे से है जहां राजा या अमीरों के कपड़े, गहने और महंगी चीजें जैसी चीज, उपहार आदि संभाल कर रखे जाते हैं। पाकिस्तान में सरकार के संग्रह स्थान को तोशखाना का नाम दिया गया है, जिसे अंग्रेजी में स्टेट डिपॉजिटरी भी कहते हैं। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक विदेशों से या विदेशी मेहमानों से मिले उपहार को इसी तोशखाने में जमा करा दिया जाता है। प्रधानमंत्री अगर उपहार को अपने पास रखना चाहें तो उसे इसका मूल्य चुकाना होगा। इन उपहारों की नीलामी भी की जा सकती है। नीलामी में अर्जित धन को सरकारी खजाने में जमा कराया जाता है। कुल मिलाकर प्रधानमंत्री को मिले उपहार राष्ट्र की संपत्ति है। राष्ट्र की संपत्ति पर पाकिस्तान के नेताओं का ईमान खराब हो गया है। ये जानकारी हमने आपको इस वीडियो के जरिए बताई। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। फिलहाल मेरे साथ इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।